नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है DevendraSirOfficial में। हम हर रोज की तरह बेस्ट currentaffairs सबसे पहले अर्थात 12 बजे सिर्फ 10 मिनट में आपके लिए लेकर आए हैं। आज है 30 मई 2020 और अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद हैं तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए हम चलते हैं अपने currentaffair के पहले प्रश्न की तरफ। आज का हमारा पहला प्रश्न है कि छत्तीसगढ़ के पहले मुख्यमंत्री जिनका हाल ही में निधन हो गया है उनका नाम बताएं। तो भाई छत्तीसगढ़ के पहले मुख्यमंत्री थे अजीत जोगी, जो कांग्रेस पार्टी से आते थे, उनका हाल ही में निधन हो गया है। पहले यह एक ब्यूरोक्रेट थे, उसके बाद इन्होंने त्यागपत्र देकर कांग्रेस में शामिल होकर यह छत्तीसगढ़ के पहले पहले क्या मुख्यमंत्री बने थे। वर्तमान में यह मरवाही विधानसभा सीट से विधायक थे। नवंबर 2000 से लेकर नवंबर 2003 तक यह छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री के रूप में उन्होंने कार्य किया। छत्तीसगढ़, आपको पता है छत्तीसगढ़ का विभाजन भारत देश के हृदय प्रदेश मध्य प्रदेश से टूटकर नवंबर सन 2000 में हुआ था। हाल फिलहाल में जो छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री हैं वो, वो हैं कांग्रेस की तरफ से भूपेश बघेल और राज्यपाल हैं सुश्री अनुसुईया उइके। आप देख सकते हैं अजीत जोगी को, बहुत पावरफुल नेता समझे जाते थे यह छत्तीसगढ़ के। अगला हमारे पास प्रश्न है कि केरल में पुलिस महानिदेशक अर्थात डीजीपी बनने वाली पहली महिला कौन है? तो श्रीमती आर श्रीलेखा ये पहली पहली डीजीपी बनी है। इन्हें फायर एंड रेस्क्यू सर्विसेज के डीजी के रूप में नियुक्ति मिली है। कहां पर भाई? केरला में। एटीन, सॉरी, 1987 बैच की ये आईपीएस अधिकारी हैं। इन्हें केरल की फर्स्ट आईपीएस का भी अवार्ड मिला है। हाल फिलहाल में केरल के जो मुख्यमंत्री है वो है पिनराई विजयन, केरल के राज्यपाल है आरिफ मोहम्मद खान और केरल की राजधानी है तिरुवनंतपुरम। आप अपनी स्क्रीन में देख सकते हैं श्रीमती आर श्रीलेखा को, देख सकते हैं आप, इसमें लिखा हुआ है first women IPS from Kerala, first women SP in Kerala, है ना, और इन्हें प्रेसिडेंशियल पुलिस मेडल भी मिल चुका है। आप देख सकते हैं स्क्रीन में केरला। केरला क्या हुआ था, कोविड नाइन्टीन से सबसे पहले प्रभावित होने वाले राज्यों में सर्वप्रथम था। चलिए हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारे पास कि ओलंपिक चैनल कमीशन का सदस्य किस भारतीय को बनाया गया है या किस भारतीय को ओलंपिक चैनल कमीशन का सदस्य चुना गया है। तो भारतीय ओलंपिक संघ के अध्यक्ष नरेंद्र बत्रा को इस ओलंपिक चैनल कमीशन का सदस्य नियुक्त किया गया है। आपको याद होगा मैंने कुछ दिन पहले ही बताया था कि नरेंद्र बत्रा अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक महासंघ के अभी भी प्रमुख हैं और कुछ अब आगे भी छह माह और इनका कार्यकाल एक्सटेंड कर दिया गया था।
तो तीन चीजें आपके पास प्रमुख हो जाती हैं, एक तो ओलंपिक चैनल कमीशन में भारतीय सदस्य, दूसरा भारतीय ओलंपिक संघ के अध्यक्ष, तीसरा अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के प्रमुख। अब ये करता क्या है भाई ओलंपिक चैनल? ओलंपिक चैनल अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की बैठक, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के कार्यकारी बोर्ड और अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के अध्यक्ष को सलाह देने का कार्य करता है। इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का जो मुख्यालय है, हेडक्वार्टर है, वो है लोजैन स्विट्जरलैंड में। और इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के जो हाल फिलहाल में अध्यक्ष वह है थॉमस बॉग। आप देख सकते हैं नरिंदर बत्रा को, है ना। चलिए हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है मेरे हिसाब से। प्रश्न यह है कि Central Institute of Plastic Engineering and Technology अर्थात सीपेट अर्थात CIPET का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है। इस CIPET <coughs> sorry, जैसा नाम था बिल्कुल वैसा ही है, बस फुल फॉर्म में चेंज आएगा। फुल फॉर्म इसका कर दिया गया है Central Institute of Petrochemical Engineering and Institute. मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, Central Institute of Petrochemicals Engineering and Institute. यह रसायन और उर्वरक मंत्रालय के अधीन आता है। यह बहुत प्रमुख राष्ट्रीय शोध संस्थान है। इसका जो मुख्य उद्देश्य है वह शिक्षा और अनुसंधान के संयुक्त कार्यक्रम के माध्यम से भारत देश में प्लास्टिक उद्योग के विकास में कार्य करना। ठीक है भाई, हाल फिलहाल में भारत के जो केंद्रीय रसायन और उर्वरक मंत्री है वो है सदानंद गौड़ा। देखिए जो बच्चा पढ़ा नहीं होगा उसमें सिर्फ प्रश्न ये मिल मिलकर आएगा, बनकर आएगा कि सीपेट का फुल फॉर्म बताइए, है ना। तो जो बच्चे नहीं पढ़े होंगे वो क्या लगा कर आएंगे, Central Institute of Plastic Engineering and Technology. और जो बच्चे करंट से अपडेटेड होंगे वो लगाएंगे Central Institute of Petrochemicals Engineering and Technology. आपको पता होगा जो बच्चे सिलेक्ट होते हैं और जो बच्चे रह जाते हैं उनमें सिर्फ एक दो नंबर का ही गैप होता है, और ये एक दो नंबर ऐसे ही प्रश्नों से बनते हैं। तो कृपया ऐसे प्रश्नों में बहुत ध्यान दें। आप देख सकते हैं सीपेट का लोगो, उर्वरक मंत्री भारत देश के सदानंद गौड़ा कर्नाटका से आते हैं। चलिए चलते हैं हम अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारे पास, IT प्रमुख है ना, भारत देश की बहुत महत्वपूर्ण कंपनी है विप्रो, उसने अपना मुख्य चीफ इकोनॉमिक ऑफिसर या चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर सीईओ और एमडी किसे नियुक्त किया है? तो थियरी डेलापोर्ट को इस विप्रो कंपनी का नया सीईओ और मैनेजिंग डायरेक्टर नियुक्त किया गया है। हाल फिलहाल में इसकी सीईओ और एमडी थे अबिदाली नीमचवाला, तो यह इनकी जगह अब लेने वाले हैं। और ये जो थियरी डेलापोर्ट है ये कैप जेमिनी ग्रुप के हाल फिलहाल में चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर थे और उनके कार्यकारी बोर्ड में सदस्य भी थे। आप उनकी फोटो अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। अब ये विप्रो में शामिल हो गए हैं तो विप्रो के लोगों के साथ आपको सामने दिख रहे हैं कौन, थियरी डोलापार्ट। विप्रो, विप्रो के जो हाल फिलहाल में अध्यक्ष हैं वो है रिशद प्रेम जी। थी किसकी कंपनी आपको याद होगा, किसकी कंपनी भाई, अजीज प्रेम जी की। अब उन्होंने अपने पुत्र को रिशद प्रेम जी को इसका कर्ता धर्ता बना दिया है।
चलिए हम चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो अगला प्रश्न है हमारे पास, जिस पद से ये आए हैं, है ना, it means किसे फ्रांसीसी टेक्नोलॉजी की कंपनी केप जेमिनी समूह का नया चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर सीईओ नियुक्त किया गया है। तो ऐमान इज्जत को इस कैप, कैप जेमिनी समूह का नया सीईओ नियुक्त किया गया है। वर्तमान में जो इसके जो क्या थे मुख्य कार्यकारी अधिकारी हैं वह है पॉल हेमरलिन। ठीक है भाई, तो यही अध्यक्ष भी थे और यही सीईओ थे। तो अब सीईओ के रूप में इन ऐमान, ऐमान इज्जत को चुन लिया गया है और अध्यक्ष के रूप में यह पॉल हरमेलिन अपना कार्य करते रहेंगे। तो आप स्क्रीन में देख सकते हैं ऐमान इज्जत को कैप जेमिनी के लोगों के साथ। चलिए हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारे पास कि जेपी मॉर्गन साउथ एशिया और साउथ ईस्ट एशिया का नया अध्यक्ष किसे बनाए जाने की घोषणा की गई है। तो लियो पुरी, आप देख सकते हैं स्क्रीन में, लियो पुरी को इसका नया साउथ एशिया का जेपी मॉर्गन का क्या बनाया गया, अध्यक्ष बनाया गया है। ये स्थान लेंगे कल्पना मोरपारिया का। मुरली मैया, देख लीजिए आप यहाँ पे मुरली मैया, ये इनके नए सीईओ मुख्य कार्यकारी अधिकारी चुने गए हैं। और जेपी मॉर्गन के जो मुख्य कार्यकारी अधिकारी हैं वो हैं जेमी डियन। ठीक है भाई, चलिए हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। आप यहाँ पे कंफ्यूज मत होइएगा, यहाँ पे दो सीईओ दिए हुए हैं। ठीक है, चलिए हम चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारे पास कि एशियन डेवलपमेंट बैंक और भारत सरकार ने किस राज्य में सड़क और बुनियादी ढांचे के विकास के लिए एक सौ सतहत्तर, एक सौ सतहत्तर अमेरिकी मिलियन डॉलर के ऋण पर हस्ताक्षर किए हैं। तो भाई एडीबी ने, भारत सरकार ने एडीबी और महाराष्ट्र के लिए इस 177 मिलियन डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। तो भारत सरकार ने किस लिए किए हैं? महाराष्ट्र में 450 किलोमीटर लंबे जो राजमार्गों का और जो डिस्ट्रिक्ट रोड्स हैं उनका उन्नयन है, उसके लिए यह ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए गए हैं। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे शिवसेना की पार्टी से आते हैं। यहाँ के राज्यपाल है भगत सिंह कोश्यारी और एशियन डेवलपमेंट बैंक के हाल फिलहाल में अध्यक्ष हैं वो है मात्सुगुसो असाकावा। आप एडीबी का लोगो स्क्रीन में देख सकते हैं, साथ ही साथ महाराष्ट्र को देख सकते हैं। महाराष्ट्र का मुंबई और मुंबई का धारावी हाल फिलहाल में कोरोना का सबसे बड़ा स्पॉट बनकर उभर रहा है। देखते हैं सरकार कैसे इस समस्याओं से निपटती है। चलिए हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारे पास कि गोवा में अक्टूबर नवंबर में आयोजित होने वाले 36वें राष्ट्रीय खेल 36 नेशनल गेम को कोविड 19 महामारी के कारण कब तक के लिए स्थगित कर दिया गया है? तो भाई अब अनिश्चित काल तक के लिए स्थगित कर दिया गया है। मतलब अब सरकार पहले देखेगी कि स्थिति कंट्रोल है कि नहीं, उसके बाद ही इस डेट की क्या करेगी, घोषणा करेगी। आपको पता होना चाहिए, ये बड़ा गेम है, नेशनल गेम्स है, तो तैयारी के लिए कम से कम चार माह पहले की अधिसूचना की आवश्यकता तो पड़ती ही है। इसका आखिरी संस्करण वर्ष 2015 में केरल में खेला गया था। भारतीय ओलंपिक संघ के अध्यक्ष हैं, अभी आपने देखा था नरेंद्र बत्रा, और भारतीय ओलंपिक संघ का मुख्यालय है नई दिल्ली में। लोगो आप देख सकते हैं, गोवा 2020 नेशनल गेम्स। अगला प्रश्न है हमारे पास कि वित्तीय स्थिरता और विकास परिषद की बाईसवीं बैठक की अध्यक्षता किसने करी? तो भारतीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण के द्वारा यह किया गया। नई दिल्ली में बैठक हुई थी। यही हमारी कॉर्पोरेट कार्य मंत्री भी हैं, निर्मला सीतारमन। अगला प्रश्न है हमारे पास कि हर साल विश्व स्तर पर वर्ल्ड डाइजेस्टिव हेल्थ डे यानी विश्व पाचन स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? तो 29 मई को यह डाइजेस्टिव दिवस मनाया जाता है। डब्ल्यू के द्वारा डब्ल्यू फाउंडेशन के सहयोग से यह दिवस मनाया जाता है। इसके इस साल की थीम थी get microbiome a global perspective. पाचन से संबंधित रोग या विकार की रोकथाम, व्यापकता, निदान, प्रबंधन और उपचार के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए इस दिवस को मनाया जाता है। आप देख सकते हैं थीम के साथ। अगला प्रश्न है हमारे पास कि हर साल संयुक्त राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय शांति सैनिक दिवस मनाया जाता है, इसकी इस साल की थीम क्या है, इसका इस साल का विषय क्या है? तो इस साल की इसकी थीम है women in peace keeping a key to peace. मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, women in peace keeping a key to peace. 29 मई को मनाया जाता है। आपको याद होगा एक भारतीय हमारी क्या थी, मेजर थी, मेजर सुमन गवानी, इनको अवार्ड दिया गया था। धन्यवाद।